Hello and welcome to Hope Tushant. I hope you are in best of your health and spirit. Congratulations to those who have cleared UPSC prelims 2023. Result आ चुका है एंड I hope कि अगर आपका हो रहा है तो आप मेंस की प्रिपरेशन में अब तक लग गए होंगे। यस, अब जिनका नहीं हुआ उनके बारे में बात करते हैं और जो ये PLAN-B की पूरी तरह से यूट्यूब पर छाया हुआ है उसके बारे में बात करते हैं, जिसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा है। ये सब चीज़ें मुझे आज कहनी पड़ेंगी, इसलिए थोड़ा सा धैर्य रखकर पेशेंस होकर सुनने की कोशिश कीजिएगा। जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ थोड़ा सा वो सुनिएगा और अंत में डिसीजन मेकिंग आपकी होगी। जो मैं इंश्योर करना चाहता हूं कि डिसीजन मेकिंग आपके हाथ में ही हो, क्योंकि जिस तरह से यूट्यूब पर आजकल मैं वीडियोस देख रहा हूं उससे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं अपना ओपिनियन आपके ऊपर थोपा जा रहा है, डायरेक्टली नहीं बट इनडायरेक्टली। तो मैं आज आपको सिर्फ टूल्स प्रोवाइड करूंगा जहां पर आप खुद की डिसीजन मेकिंग कर सकें, क्योंकि आप एक सॉवरेन पर्सन हैं, आप एक रैशनल पर्सन हैं और आपकी रैशनैलिटी आपको जवाब देनी चाहिए, आपकी अंतरात्मा से वो आवाज आना चाहिए कि करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए और क्या करना चाहिए, what next. आजकल वीडियो बन रही है ना, what next. तो मैं आपको समझाना चाहता हूं कि इस रिजल्ट के बाद जिनका नहीं हुआ उनको क्या करना चाहिए और ये क्या मसला है PLAN-B का। ये PLAN-B का मसला भी थोड़ा सा समझ लेते हैं, थोड़ा सा अल्टीमेट ट्रुथ के बारे में बात कर लेते हैं। अच्छा, बहुत लोग ये कहेंगे एग्जामिनेशन में 10 से 15 लाख लोग prelims एग्जामिनेशन देते हैं, 5 10 15 लाख जितना भी नंबर है, दस you know चौदह हजार लोग मेंस देंगे, 14,624 लोग इस बार मेंस दे रहे हैं और जिसमें 1000 लोगों का सिलेक्शन होगा। अगर हम प्रोबेबिलिटी निकालें पास होने की तो 0.1% प्रोबेबिलिटी है कि आपका लिस्ट में नाम होगा और 99.9% लोग फेल हो जाएंगे। ये ट्रुथ आप सबको पता था इस एग्जामिनेशन में जंप करने से पहले भी। तो ये आज ये डेटा बताकर कोई नया काम नहीं कर रहा हूं मैं, ये डेटा आपके लिए नया नहीं है, ये आपको भी पता है। तो आप कूदे क्यों थे? यही ये 0.1% लोगों में आप आना चाहते थे ना, आपके पास वो हिम्मत थी ना, आपको लगता था नहीं इम्पॉसिबल नहीं है, ये तो पॉसिबल है, ये मैं कर सकता हूं या मैं कर सकती हूं, तभी तो आप ये कूदे थे। आपने इतना मैथ्स में कैलकुलेशन थोड़ी ना किया था कि 1000 लोगों में फिर बस 500 लोग लेंगे, उसके बाद जो ये 500 लोग होंगे और यहां पर जो 13,000 लोग होंगे, अगली बार ये फिर से प्री देंगे जिसमें 8,000 लोगों का या 9,000 लोगों का फिर से हो जाएगा, उसके बाद वो मेंस में फिर से आपके साथ बैठेंगे, कॉम्पिटिशन बहुत टफ है, ये है वो है, इतना डिफिकल्ट एग्जाम है, कैसे होगा। ये सारी बातें जो आज हो रही हैं ये पहले भी ट्रू थी, ये सिर्फ आज ट्रू नहीं है, ये पहले भी ट्रू थी। तो क्या ये आपको सबको पता नहीं था ये बात? ये सब आपको पता था, फिर भी आपके अंदर वो जज्बा है लड़ने का, वो आपके पास वो हमारे होता ना, मैं, you know match चल रहा होता है, इंडिया को लास्ट बॉल पे 6 रन चाहिए होते हैं, लास्ट बॉल पे 8 रन भी चाहिए होते हैं ना, तो भी हम होप लूज नहीं करते। हम यही बोलते हैं कि नो बॉल पे छक्का लग जाएगा, फिर 1 रन बना लेंगे, ऐसा कर लेंगे, वैसा कर लेंगे। जब तक अंतिम बॉल हो नहीं जाती तब तक हम हार नहीं मानते हैं। ये इंडियंस का कल्चर रहा है, ये इंडियंस की थॉट प्रोसेस रही है। इसलिए आप इस एग्जामिनेशन में जंप किए थे कि अगर 0.001% भी पॉसिबिलिटी है तो मुझे तो सिर्फ एक सीट चाहिए और मेरा हो जाएगा। इस माइंडसेट से आप आए थे एग्जामिनेशन को देने के लिए।
पर क्योंकि आज ये नंबर लोगों को रैशनली समझाए जा रहे हैं कि इतना कम परसेंट चांसेस हैं, इसके लिए कुछ और भी सोचिए, क्या करिए क्या नहीं करिए। मैं आपको सिर्फ यही बोलना चाहता हूं, महाभारत में भी आपने देखा था कौरव सौ थे, बहुत ज्यादा पावर थी उनके पास, यहां तक कि कृष्ण की अक्षौहिणी सेना भी उनके पास थी, मांग लिया था। अर्जुन ने तो सिर्फ कृष्ण को मांगा था, दुर्योधन ने तो कृष्ण की सेना मांग ली थी। कौरव के पास बहुत ज्यादा पावर थी। दूसरे साइड पे कौन थे? पांडव थे, बहुत कम पांडव, पांच पांडव थे, एक कृष्ण थे, और कुछ भी नहीं, थोड़ी बहुत सेना थी। यानी बहुत हाई पॉसिबिलिटी थी कृष्ण you know Kaurava की जीतना की, जीतने की, और पांडवों की जीतने की बहुत कम पॉसिबिलिटी। फिर भी लड़ाई की गई ना, फिर भी ये तो नहीं सोचा गया ना कि 0.1% पॉसिबिलिटी है तो let it go, छोड़ देते हैं, नहीं करते हैं। फिर भी लड़ाई हुई ना, जीत हुई ना, जीत होती है ना। 1983 के वर्ल्ड कप में किसको लगा था इंडिया जीतेगी? कितनी पॉसिबिलिटी थी आप बताइए मुझे, कितनी प्रोबेबिलिटी थी इंडिया को जीतने की? वेस्ट इंडीज जैसे टीम से हम प्ले कर रहे थे, क्या पॉसिबिलिटी थी कि हम 1983 का वर्ल्ड कप जीत पाते? जीते ना। मंगलयान पहले अटेम्प्ट में भारत मंगल पर पहुंचा, क्या पॉसिबिलिटी थी मंगल में पहुंचने की? सोचिए कभी। सोलर स्टॉर्म आने की वजह से, स्पीड बढ़ने की वजह से हम टाइम से पहले पहुंच गए। वो मूवी आपने देखी ना मंगलयान, क्या पॉसिबिलिटी थी कि पहली बार में भारत मंगल पर पहुंच जाएगा? लेकिन पॉसिबल हुआ ना, क्योंकि सोच रखी ना हमने। हमने ये तो नहीं कहा कि 0.001% पॉसिबिलिटी है अब होगा ही नहीं हमसे। हमने कहा ना कि अगर इतनी सी भी पॉसिबिलिटी है तो उस पॉसिबिलिटी में हम क्या करेंगे, सक्सेस पाके दिखाएंगे। ये एग्जाम्पल है ना आपके पास, किसी ने आप 2-3 अटेम्प्ट दिए हैं, 4 अटेम्प्ट दिए हैं, जिनका प्री भी क्वालिफाई नहीं हुआ, लेकिन उनको अपने पांचवें, छठवें, सातवें, आठवें, नौवें अटेम्प्ट में रैंक मिली ना। इस बार की रैंक 249 को याद कीजिए, 5 बार prelims फेल हुई हैं, 5 बार उनका प्री नहीं हुआ, छठवें बार में रैंक आई ना। ये, ये पॉसिबिलिटी का गेम नहीं है, ये जज्बे का गेम है, ये अपने आप को पूरा झोंक देने का गेम है। इसमें इतना मैथमेटिक क्यों लगाते हैं लोग? जहां पर इमोशंस हो, जहां पर पावर हो, जहां पर कुछ करने की जिद हो, वहां पर कुछ नहीं चलता, वहां पर सिर्फ एक काम चलता है। ये मैं इस बात इसलिए नहीं कर रहा हूं कि आप मेरा कोई कोर्स परचेज करो, भगवान के लिए कोई परचेज मत करो मेरा कोर्स, या किसी जीवन में किसी इंस्टीट्यूट का कोर्स परचेज मत करो, सेल्फ स्टडी करो। पर मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि 0.001% भी पॉसिबिलिटी है, हार मत मानो। ये लोग हार नहीं माने ना, हम, हम इसी देश में रहते हैं ना, किसी और देश के तो पार्ट नहीं है ना, ये सब हमारे देश में हुआ है, ये सब हमारा, हमारा ही कल्चर है ना। इन्होंने तो हार नहीं मानी ना, तो आप क्यों हार मान रहे हो? ये आकृति जी ने हार नहीं मानी ना, आप क्यों हार मान रहे हो? कुछ लोगों का 2 बार, कुछ लोगों का 5 बार, कुछ लोगों का 6 बार prelims तक नहीं होता है। एक बार prelims, एक बार मेंस और एक बार इंटरव्यू, एक साथ तीनों होता है। क्या वो इंसान आप नहीं बन सकते हैं? अपने आप से पूछिए, आप अपने ड्रीम्स पर क्यों गिव अप मारना चाहते हैं? आप अपने गोल्स पर गिव अप क्यों मारना चाहते हैं? क्यों PLAN-B, PLAN-B के ऊपर बात करूंगा।
लेकिन आप ये गिव अप मानने की जो टेंडेंसी है ये आप क्यों डेवलप कर रहे हो, क्यों इन नंबर से डर रहे हो? इन नंबर से डरने की आपको जरूरत नहीं है। मेरे हिसाब से आपको सिर्फ इतना सोचने की जरूरत है कि अगर ये कर सकते हैं तो हम भी कर सकते हैं ना। अगर ऐसी नंबर देखेंगे तो फेल तो बहुत लोग होंगे, मेजोरिटी लोग फेल ही होने वाले हैं, दैट इज द ट्रुथ। पर क्यों आप अपने आप को फेलियर्स में काउंट कर रहे हो? आप अपने आप को ये देखो ना कि जीतने की 0.1% पॉसिबिलिटी है तो मैं वहां पर कहां पर हूं। ये आपको अपने अंदर एटीट्यूड डेवलप करना पड़ेगा। आइए PLAN-B के बारे में बात करती है, करते हैं। Think carefully about PLAN-B। Everybody do not need PLAN-B। किसी को बैकअप की, किसी को PLAN-B की जरूरत नहीं है। सबके लिए एक वन साइज फिट अप्रोच नहीं चलेगी। ये थोड़ा सा समझने वाली बात है, किसको PLAN-B चाहिए किसको PLAN-B नहीं चाहिए, ये अपने अकॉर्डिंग आपको देखना पड़ेगा। कोई 22 साल का है और वो PLAN-B के बारे में सोच रहा है इस समय पर, फोन करके बोल रहा है सर मैं PLAN-B क्या रखूं, मेरे एक अटेम्प्ट हुआ है, मैं PLAN-B क्या रखूं। 23 साल का बोल रहा है कि दो अटेम्प्ट हुए, PLAN-B क्या रखूं। उनकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी है, घर में आईपीएस आईएएस हैं, उसके बाद वो बोल रहे हैं कि PLAN-B सर बैकअप क्या करूं। <laughs> सबके, क्योंकि यूट्यूब में चल रहा है ना PLAN-B PLAN-B, इसलिए मुझे आज इन पर बात करनी पड़ रही है। मैं नहीं करना चाहता था, इन चीजों में मैं घुसना नहीं चाहता, मैं सिर्फ कंटेंट पर अपना ध्यान देता हूं, मैं पढ़ाना चाहता हूं, मुझे पढ़ाने में ज्यादा मजा आता है। पर इसके बारे में मैं आज बात करने की सोच रहा हूं। PLAN-B, PLAN-B सबके लिए नेसेसरी नहीं है, बैकअप सबको नहीं चाहिए। पहले मेरी बात समझ लो, आपको बैकअप चाहिए कि नहीं चाहिए आप डिसाइड करोगे, मैं डिसाइड नहीं करूंगा। मैं आपको सिर्फ पैरामीटर्स दे सकता हूं PLAN-B का। अगर आप बैकअप सोच रहे हो या PLAN-B सोच रहे हो तो आपका ये सारे क्राइटेरिया आपको चेक करना पड़ेंगे। आपकी फाइनेंशियल सिचुएशन फैमिली कैसी है, फैमिली कितनी सपोर्टिव है, आपके नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स कितने हुए हैं, कितने साल से प्रिपरेशन कर रहे हो, और उस प्रिपरेशन में भी आपने सीरियस कितनी प्रिपरेशन की है। क्या आपने ऐसी प्रिपरेशन कर रखी है कि कुछ टाइम जॉब को देने के बाद आप उतने टाइम में कवर कर लोगे, अपना ऑप्शनल अपना जीएस कवर करने की ताकत रखते हो आप, उनको रिवाइज करने की। क्यों? क्योंकि आपने सीरियसली अटेम्प्ट दिया हुआ है, सीरियसली आपने मेहनत की हुई है, तब PLAN-B में तो नंबर ऑफ ईयर्स में कितने नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स दिए हैं, कितने साल पढ़ाई की है और कैसी पढ़ाई की है, how you have studied, the way you, you have studied, that is also important. आपकी एज क्या है, कितना एज का फैक्टर है आपके पास, लेवल ऑफ प्रिपरेशन क्या है, वही सेम लेवल ऑफ प्रिपरेशन की आपको कितना टाइम चाहिए दोबारा से रिवाइज करने के लिए, चीजों को इंटीग्रेट करने के लिए, और आपके फिजिकल और मेंटल सेटअप इस समय कैसा है, ये सारे पैरामीटर्स आपको चेक करने पड़ेंगे। और ये सारे पैरामीटर को चेक करने के बाद पहले आप सोचिए और उसके बाद सोचिए कि क्या आपको PLAN-B चाहिए कि नहीं चाहिए। हो सकता है आपको PLAN-B की जरूरत ही ना हो। हो सकता है आपको लगे बैकअप में मैंने लॉ तो कर रखा है लेकिन इतने दिन हो गए, इतने साल हो गए हैं कि अब मुझे सब कुछ भूल गया है, तो वहां पर भी तो स्ट्रगल होगा।
बैकअप करने पे भी स्ट्रगल होगा। कुछ नई नौकरी ढूंढ रहे हो, कुछ नया एग्जाम सोच रहे हो, जो भी सोच रहे हो PLAN-B में, उसमें भी तो मेहनत है। तो पहले ये तो सोचो कि आपको whether you want it और नॉट, केवल इसलिए क्योंकि दुनिया कह रही है इसलिए आपको PLAN-B करना है, या PLAN-B आप स-, आप खुद भी चाहते हो कि नहीं चाहते हो। And more importantly what is your PLAN-B? सब PLAN-B PLAN-B तो बोल रहे हैं, आपके दिमाग में अंदर PLAN-B है क्या? और वो PLAN-B में क्या वो PLAN-B जो आपने सोच रखा वो इजी है? और कहीं ऐसा तो नहीं होगा वो PLAN-B आपका प्लान ए बन जाएगा और उस PLAN-B में आप इतना खुश हो जाओगे कि जो आग चाहिए, जो मोटिवेशन चाहिए प्लान ए के लिए, यूपीएससी के लिए, वो गायब हो जाए आपका, आप इतने रिलैक्स मोड में आ जाओ। तो आपको सोचना पड़ेगा अपने लिए कि PLAN-B आपको चाहिए कि नहीं चाहिए, और क्या आपका PLAN-B easy है या सिर्फ PLAN-B एक मेंटल ट्रैप है। सिर्फ आपकी मेंटल लेवल को, ये PLAN-B जो आपने चुन रखा, क्या ये आपका मेंटल लेवल बढ़ाएगा या आपको एक पिंजरे में कैद कर देगा और आपको ट्रैप में डाल देगा? इन चीजों के बारे में सोचना पड़ेगा, क्योंकि इनके बारे में कोई बात नहीं कर रहा है। इसलिए मैं आपसे बोलना चाहता हूं PLAN-B सुनने में अच्छा लगता है, है ना, कि 2 अटेम्प्ट हो गए हैं, 3 अटेम्प्ट हो गए हैं, लेकिन सबकी कंडीशन अलग-अलग है। अटेम्प्ट तो 3 हो गए हैं पर level of preparation up to mark नहीं है। तो क्या वो जॉब के साथ काम कर पाएंगे? क्या उनको जॉब मिलेगी? कैसी जॉब मिलेगी? कैसा काम होगा? उसके बाद कितना टाइम मिलेगा और कितना एग्जॉस्ट हो आप उस काम को करने के बाद, ये सारे पैरामीटर्स चेक करने पड़ेंगे। सिर्फ PLAN-B कहने से PLAN-B नहीं होगा, आपको सबसे पहले सोचना पड़ेगा कि whether you want PLAN-B और नॉट। इस एग्जामिनेशन में पॉसिबिलिटी बहुत कम है, that does not mean कि PLAN-B चाहिए। पॉसिबिलिटी कम है तो लड़ाई करने का जज्बा चाहिए, लड़ाई करनी पड़ेगी, संघर्ष करना ही पड़ेगा। क्या PLAN-B में संघर्ष नहीं है दोस्तों? PLAN-B में भी तो संघर्ष करना पड़ेगा। क्या चीज है जो इजी है? ऐसी कोई चीज है जो इजी है? रिलेटिवली इजी हो सकता है, ये एग्जाम बहुत डिफिकल्ट है, उससे रिलेटिवली कोई चीज इजी हो सकता है। क्या वो चीज अपने आप में इजी होगी? क्या सब लोग, क्योंकि हम डेमोग्राफी ऐसी हमारी है, वर्किंग एज पॉपुलेशन बहुत लोग हैं, तो उसकी वजह से हमारे पास you know too few goods हैं जिसको बहुत ढेर सारे लोग चेस कर रहे हैं, too many people are chasing too few goods, जिसकी वजह से कंपटीशन है। और उस कंपटीशन में, और आपको कंपटीशन से डर कब से लगने लगा? आ-, अब तो कभी डरे ही नहीं, आज कैसे डर रहे हो आप? कूद, जब कोई कूद रहा होता है तब डरता है, आप तो कूद चुके हो, इतने साल आपने जान लगा दी है, अब तुम्हारे अंदर किस बात का डर है? तुम्हें तो अब पता चल जाना चाहिए कि संघर्ष करना ही पड़ेगा। कभी लक होता है, कभी लक नहीं होता है। That does not mean ना कि हम अपना काम करना छोड़ दें, संघर्ष करना ही पड़ेगा। अंत में मैं यही कहना चाहूंगा कि possibility mathematical calculation is very good, that is you know, uh, pure, uh, calculation, but Indians जो है ना, ये कुछ करने का जो अंदर जज्बा होता है ना, उससे जीतते हैं। इमोशन से हम जीतते हैं। मैच में जब हम बोलते हैं भगवान भगवान प्लीज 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 इस बॉल पे छक्का पड़े, और छक्का जब पड़ जाता है तो बड़ा खुशी मिलती है कि हाँ, सुन रहा है कोई, है ना, ऐसा लग रहा है, है ना, एक बॉल पे इतने रन चाहिए होते तब भी हम हार नहीं मानते। वो इंडियन है, वो भारतीय हैं हम।
वो एटीट्यूड चाहिए ब्यूरोक्रेट के अंदर। ये एग्जामिनेशन डिफिकल्ट बनाने का पर्पस है कि आपको एडवर्स सिचुएशन में ऐसे डाल दिया जाए ना ताकि आपको लगे उस सिचुएशन में कैसे क्या करें। सीसेट बिल्कुल डिफिकल्ट पेपर है, बहुत डिफिकल्ट है, पर इंट्रोस्पेक्ट कीजिएगा कि सीसेट में कितने सवाल आप कर सकते थे। 40-45 सवाल आप कर सकते थे या नहीं कर सकते थे, एक बार इंट्रोस्पेक्ट कीजिएगा, आपको जवाब मिलेंगे। वो 40-45 सवाल आप कैसे निकालते ढूंढते, डिफिकल्ट है वो काम, लेकिन इस एग्जामिनेशन को ऐसे लोग ही चाहिए जो अनसर्टेन सिचुएशन में अच्छा परफॉर्म कर सके। नो मैटर, बिल्कुल बात ठीक है, एग्जामिनेशन बहुत डिफिकल्ट था, यूपीएससी को अपने अंदर सुधार लाना चाहिए, जो भी है वो सब करना चाहिए, पर वो एग्जामिनेशन अब जा चुका है, वो बात अब जा चुकी है। लेकिन यहां पर अब मैटर करता है कि आपको हार मानने के लिए बहुत लोग मोटिवेट कर सकते हैं। मैं सिर्फ इतना काम बोलना चाहता हूं कि आप सिर्फ पॉजिटिव, पॉजिटिव, you know, positive रहिए, सूरज बनिए, पॉजिटिविटी का सूरज बनिए, है ना, दूसरों को पॉजिटिविटी दीजिए। ऐसा ना हो जाए कि कहीं आप अपने अंदर कुछ निगेटिविटी बैठा लें और जिसकी वजह से अंत में आपको ही प्रॉब्लम है। तो ध्यान रखिएगा, PLAN-B क्या है समझिएगा, कोई भी स्टेप्स हड़बड़ी में मत लीजिएगा, कैलकुलेट कीजिएगा, पूरा प्रोसेस समझिएगा और देखिएगा अगर ये सारे फैक्टर आपके साथ हैं तो आप इन फैक्टर्स पर अपना डिसीजन मेकिंग कीजिएगा। मैं बस इतना ही चाहता हूं कि आप अपना डिसीजन अच्छे से लें। मैं आपके बिहाफ पर डिसीजन नहीं ले सकता, पर मैं आपको टूल्स बता सकता हूं जिससे आप अपना डिसीजन ले सकते हैं। याद रखिए, पॉसिबिलिटी बहुत कम बहुत जगह पर होगी, लेकिन आपको सिर्फ एक सीट चाहिए जिसकी पॉसिबिलिटी 100% है अगर आप लड़ने के लिए तैयार हैं, आप हार नहीं मानना चाहते हैं। जैसे कि रैंक 249, 5 बार prelims फेल होने के बाद भी उस, इस बार उनकी रैंक आई क्योंकि उन्होंने हार नहीं माना। ऐसे बहुत से एग्जाम्पल हैं, आप उन एग्जाम्पल की तरफ भी देख सकते हैं, आप उनकी तरफ भी देख सकते हैं जिन्होंने एग्जाम गिव अप कर दिया, उनकी तरफ भी देख सकते हैं कि जो एग्जाम निकालते हैं, आंखें आपकी हैं, दिमाग आपका है, क्या आप देखना चाहते हैं वही आप देखेंगे। अंत में यही कहना चाहूंगा कि तू करता वही है जो तू चाहता है, होता वही है जो वो चाहता है। तू करता वही है जो तू चाहता है, होता वही है जो वो चाहता है, तू कर वही जो वो चाहता है, तो होगा वही जो तू चाहता है। हार मत मानना, हिम्मत ना हरियो, अपनी जगह ते टिके रहो, तो खुद पर कर विश्वास, दूजा रब नूं भूलियो ना, और जो खुद नाल किता वादा वो नाल टिके रहो। Thank you, नमस्ते, जय हिंद।